एलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं सेज़ वान फ्राइट राइस सेज़ वान फ्राइड राइस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कड़ाई में ओईल ले लिया हैं तो यहां पर हमारा तेल गरम हो जाए फिर इसमें जिंजर गार्लिक की पेस्ट एड़ करेंगे अच्छे से सोटे करेंगे तो यहां पर हमारा जिंजर और गार्लिक अच्छे सोटे हो चुका है फिर इसमें ओन्यान एड़ करेंगे ओन्यान को हलका सा सोटे कर लेंगे फिर इस को भारिक चोप कर लिया है वो करेंगे आप अफनी पसंद के कोई भीンタश्रीeme कर सकते हो से उच्छे से के सारे सीच को अच्छे आध स Conduct करणा है तो इसके बाद हम नमक खळांगे फिर सारी चीजों को आच्छे से ने के लिएक पाउडर किया हैं लास्ट में य से बारिक चोग कियो है whole तो यहां पर मैं आ कर दिये हैं सारी चिजों को अच्छे सोय सस और एक तो मेन टोमेटो केच्छुप moheen लेफट ओवर करेंगे इसके बाद मेरा में इंग्रिजिया силь चुटctoral अज़र करींगे अ जो है यहां दुट को टेश्थ में उस्ट कर एंगे तो यहां पर मैंने एक चममच सेजवान चटनी एड़ करी है तो यह थोड़ी सी तखी होती है इसलिए मैंने एक चममच ही डाला है आप जितना भी तीखा पसंद करते हो उतना एड़ कर सकते हो सेजवाना चटनी को राइस के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे दो-तीन मिनिट के लिए कुक करेंगे फिर हम गेस की फ्लेम बन कर लेंगे तो यहां पर हमारे हमारे लेफट आवर राइस से बने हुए षेजवान फ्राइट राइस बन तया है उपर से हम स्प्रिंग ओनिऊन प्रिंगग udah ओर से थोड़ा तो यहाँ पर हमारे राइस बन कर तैयार है तो फ्रेंड्स अगर आप भी लेफ्ट और राइस से कुछ यूनिक बनाना चाहते हो तो यह रेसिपी जरूर प्राइब करें पर्ण भाइस से कुछ अजये लेफ्ट बनाना